Hello students, welcome back once again to your very own channel that is MathsZone with Pratyush sir. So जैसे कि बच्चों मैंने वादा किया था आप लोगों को, हमारा फैमिली जितना था अभी नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ का सीबीएसई बच्चों को, सीएचएसई बच्चों को एंड बोर्ड्स लेवल के बच्चों को पढ़ाना, तो वो तो चल ही रहा है, ठीक है ना। तो बट मैंने आप लोगों को प्रॉमिस किया था कि हमारा फैमिली को हम धीरे धीरे एक्सपांड करेंगे, तो बहुत ही बढ़िया मौके पे हम आज लेके आ गए हैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा और बहुत ही अच्छा सा सरप्राइज, जो कि बहुत ही हेल्प करेगा आप लोगों के Entrance preparation को और थोड़ा बूस्टअप करने के लिए, ठीक है। बहुत बच्चे पहले से ही मुझे रिक्वेस्ट किए थे, बहुत बच्चे बोले भी थे कि सर जल्दी आप थोड़ा एंट्रेंस लेवल का थोड़ा जो Logical Reasoning होता है या फिर आप लोगों का जो वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन होता है या फिर जो आपका Mathematical Aptitude होता है, वो सारा वीडियो सर थोड़ा लाइए तो हमको और थोड़ा हेल्प मिल जाएगा। ऐसे तो हेल्प मिल ही रहा है बट उसमें और थोड़ा सा ज़्यादा हेल्प मिल जाएगा। तो मैंने उन लोगों को बोला था कि हाँ बच्चों, हम बहुत जल्दी उसके ऊपर भी काम कर रहे हैं, क्योंकि मैं वन मैन आर्मी ही हूँ जो कि सब काम कर रहा हूँ, क्योंकि वैसे अभी कोई सपोर्ट में नहीं है, जो भी करना पड़ रहा है मुझे सारा कुछ अपने से ही करना पड़ रहा है, चाहे वो वीडियो शूटिंग हो, चाहे वो वीडियो अपलोडिंग हो, चाहे एडिटिंग हो, चाहे कैप्शन हो, चाहे थंबनेल हो, चाहे कुछ भी हो, और सारा कुछ मैं मोबाइल में कर रहा हूँ। तो धीरे धीरे सीख रहा हूँ, ठीक है ना। बहुत सारा कुछ सीखा नहीं था, बहुत धीरे धीरे सीख रहा हूँ आप लोगों के सपोर्ट की वजह से। धीरे धीरे हमारा फैमिली भी एक्सपांड हो रहा है और मैं चाहता हूं कि हमारा जितना भी फैमिली है और उसको और थोड़ा एक्सपांड करें और जितने ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे यहाँ पे रीच उनके पास पहुँच पाए, वो, वो ज़्यादा हमारे लिए भी अच्छा है, आप लोगों के लिए भी अच्छा होगा, ठीक है बच्चों। तो आज जो वीडियो मैं लेके आया हूं आप लोगों के लिए, that is all about your logical reasoning and some mathematical aptitude. तो आज के वीडियो में बहुत कम ही हम क्वेश्चंस करने वाले हैं, बस मैं एक ट्राई के बेसिस में ये वाला वीडियो के लेके आया हूँ। पहले मैं थोड़ा सा देखूंगा रिस्पॉन्स कैसे मिल रहा है मुझे ये वाला वीडियो से। अगर अच्छा रिस्पॉन्स मिला ऑब्वियसली हम ये सीरीज़ को कंटिन्यू करेंगे। वैसे तो रेस्पॉन्स का बात नहीं है, सीरीज़ तो मैं कंटिन्यू करूंगा ही, बट अगर ज़्यादा से ज़्यादा रिस्पॉन्स आ गया और बच्चे बोले कि सर जल्दी से जल्दी वीडियो लाइए, तो मैं ट्राई करूंगा कि इसका जो वीडियो का जो फ्रीक्वेंसी है वो थोड़ा सा जल्दी से मतलब हर जैसे कि वीकली अगर दो वीडियो आना चाहिए तो उसको मैं थोड़ा सा एक्सपांड कर सकता हूँ, ठीक है। तो और ज़्यादा बात नहीं करके बच्चों डायरेक्टली वीडियो में आते हैं। तो यहाँ पर मैं कुछ क्वेश्चन डिस्कस करने वाला हूँ विथ इट्स सोल्यूशंस ऑल्सो। मैं सोल्यूशन के साथ ही क्वेश्चन को डिस्कस करने वाला हूँ। तो पहले थोड़ा सा समझ लेते हैं कि ये Logical Reasoning और Mathematical Aptitude कहाँ कहाँ पे यूज होता है। जैसे कि देखो बच्चों, आप लोग ट्वेल्थ के बाद जहाँ पे भी कोई भी एक एंट्रेंस वगैरह का एग्जाम दोगे या फिर कोई बीटेक कर रहा है, कोई हमारा नीट कर रहा है, तो वहाँ पे भी उन लोगों को भी इन, उनके कॉलेज टाइम में ही बहुत सारा Mathematical Reasoning या फिर एप्टीट्यूड वाला टेस्ट देना पड़ता है। तो मैं ट्राई कर रहा हूँ कि कहीं से मतलब अच्छे अच्छे सोर्सेज से कुछ अच्छा अच्छा क्वेश्चंस को मतलब पकड़ के लाऊं यहाँ पे और आप लोगों को सॉल्व करके दिखाऊं, ट्रिक्स थोड़ा सा सिखाऊं, ताकि आप लोग वो ट्रिक्स को अप्लाई करके बहुत ही अच्छे से उसको अच्छे से आप लोग इम्प्लीमेंट कर सकते हो आप लोगों के कहाँ पे, आप लोगों के Entrance preparation में या फिर कहीं पे भी कुछ भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो ये सारा क्वेश्चंस बहुत ही हेल्प करेगा, ठीक है ना। तो जो भी क्वेश्चंस मैं ला रहा हूँ मैं सीरीज वाइज लाऊंगा। जैसे कि आज आज के जो टॉपिक है उसमें मैं logical reasoning and mathematical aptitude आधा आधा क्वेश्चंस लेके आया हूँ, तो उसको बेसिस करके हम कुछ डिस्कशन करने वाले हैं। फिर धीरे धीरे अगर रिस्पॉन्स अच्छा मिला तो मैं और ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम टाइप का क्वेश्चंस करने का ट्राई करूँगा। और ये वाला जो वीडियो है बोर्ड में मैं नहीं कर रहा, क्योंकि हमारा जो यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग है उसमें भी बहुत सारा ऑप्शंस मिल रहा है जो कि आज मैं यूज़ करने वाला हूँ। जैसे कि बहुत सारा ऑप्शंस मिल जा रहा है यहाँ पे मुझे, तो मैंने भी धीरे धीरे सीख रहा हूँ उसको। तो जैसे कि क्वेश्चन नंबर वन में ही डायरेक्टली आते हैं बच्चों। देखो मैंने अच्छे से यहाँ पे एक स्क्वायर एक रेक्टेंगल भी बना दिया जो कि आ, मतलब बोर्ड में हमको हाथ में करना पड़ रहा था, यहाँ पे बहुत टेक्नोलॉजी के अनुसार बहुत सारा ऑप्शन भी दिया जा रहा है। तो और ज़्यादा वो तो हम धीरे धीरे सीखने वाले हैं, आप लोग भी सीखना। और आप लोग को अगर कुछ सजेशन, कुछ अगर आप लोग को बोलना भी होगा आप लोग कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। बट ज़्यादा से ज़्यादा थोड़ा वीडियो को शेयर करेंगे बच्चों के साथ, जो कि रीच अगर ज़्यादा पहुँचेगा तो ऑब्वियसली मुझे भी अच्छा लगेगा, रिस्पांस भी अच्छा मिलेगा और मुझे भी एक मोटिवेशन मिल जाएगा कि मैं जल्दी से जल्दी आप लोगों के लिए वीडियो लेके आ सकूं। ठीक है बच्चों, ज़्यादा और देरी ना करके डायरेक्टली वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो पहला पांच क्वेश्चन होने वाला है वो आपका Logical Reasoning Reasoning के ऊपर में, या फिर सीरीज जो फाउंड होता है, मतलब कुछ एक सीरीज दे देता है और उसको फाइंड करने बोलना रहता है, उसके ऊपर में है। तो पहला क्वेश्चन में आते हैं बच्चों। पहला क्वेश्चन बोला है देखो, फाइंड द मिसिंग सीरीज। देखो यहाँ पे एक सीरीज गिवन है आप लोगों का three twelve twenty seven forty eight seventy five one hundred eight comma फिर एक क्वेश्चन मार्क गिवन है। So some options are there like 100, uh, 147, 183, 162, 192 and none of these. तो यहाँ पे पांच ऑप्शन हैं, कहीं कहीं क्वेश्चन में एग्जाम्स में चार ऑप्शंस रहते हैं, ज़्यादातर में चार ऑप्शंस ही रहते हैं, ठीक है ना। तो वो सारा को कैसे हमको याद रखना है, देखो यहाँ पे Logical Reasoning में क्या करना होता है ना, आप लोगों के माइंड को थोड़ा सा रीड करना पड़ता है, क्वेश्चन को रीड करना पड़ता है और माइंड को थोड़ा सा शार्प करना पड़ता है। पहले पहले में नहीं होगा, ठीक है ना। पहले पहले जब आप लोग करोगे तो बहुत टाइम लगेगा, थोड़ा बहुत बार रॉन्ग होगा, मिस मैच नहीं करेगा आपका आंसर, जो आपका आंसर निकल रहा होगा वो ऑप्शन में नहीं होगा, तो उसमें गिव अप नहीं करना है, ठीक है ना। आप लोग को करते रहना है, करते रहना है। जितना आप लोग देखो ये वाला कहीं पे प्रैक्टिस करने से नहीं होगा, जितना आप लोग ट्रिक सीखोगे और जितना मोर प्रैक्टिस करोगे क्वेश्चन, जितना प्रैक्टिस करोगे उतना अच्छे से आप लोग उसको परफॉर्म कर पाओगे। The more you practice the better you perform, ठीक है, ये बात याद रखना हमेशा। तो आते हैं हमारा जो पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। मैंने पहले यहाँ पे थोड़ा सा शॉर्टकट डिस्कस कर देता हूँ, फिर एक्सप्लेनेशन में आते हैं। एक्सप्लेनेशन में मैं ऑलरेडी यहाँ पे बना के रखा हूँ, ठीक है। तो देखो वो बोला है कि देखो सीरीज को ध्यान से देखना पड़ेगा आप लोगों को, थोड़ा सा जज करना पड़ेगा। पहले बोला है कि पहला नंबर कितना बोला है बच्चों, मैं रेड कलर का मार्क कर देता हूँ। तो पहला नंबर बोला है वो, अ, थ्री, तो थ्री बोला है, तो थ्री को हम कैसे, देखो पहला बोला है थ्री, देन बोला है ट्वेल्व, तो इसको हम कैसे मैं एक पैटर्न में सजाएंगे ताकि वो मतलब देखो, और एक बात मैं जो एक्सप्लेनेशन बोल रहा हूँ हो सके और भी बहुत सारे एक्सप्लेनेशन। देखो एप्टीट्यूड में क्या होता है, Mathematical Aptitude में आप लोगों का Reasoning मतलब वाला जो क्वेश्चन रहता है उसमें बहुत सारा अलग अलग ट्रिक आप लोग अप्लाई कर सकते हो। ऐसा नहीं कि मैं जो ट्रिक बता रहा हूँ वही वाला ही अप्लाई करना है आपको, आ-, आप लोग अलग अलग ट्रिक भी अप्लाई कर सकते हो, बट हमारा आंसर सेम आना चाहिए, ठीक है। जैसे कि मैंने मेरा वाला जो ट्रिक अप्लाई किया, मैंने क्या किया ना, थ्री लिखा है, तो पहले थ्री को मैं कैसे लिख सकता हूँ, देखो थ्री इंटू वन मैंने पहले लिखा three into one equal to three हो रहा है, बट जब ट्वेल्व आ रहा है मैं थ्री इंटू टू करूंगा तो ट्वेल्व नहीं आएगा ना, थ्री इंटू टू करने से ट्वेल्व नहीं आएगा। तो मैंने देखा कि अगर थ्री इंटू टू का स्क्वायर कर रहा हूँ तो फोर थ्री जा ट्वेल्व आ जा रहा है, यस और नो, यस और नो। तो यहाँ पे भी वन का स्क्वायर कर दो, फिर थ्री इंटू वन का स्क्वायर थ्री आ गया, थ्री इंटू टू का स्क्वायर ट्वेल्व आ गया। तो ट्वेंटी सेवन क्या ये पैटर्न कंटिन्यू करने से हमारा ट्वेंटी सेवन आ रहा है कि नहीं, चेक कर लेते हैं। तो मैं अगर थ्री इंटू थ्री का स्क्वायर करूंगा then yes will get twenty seven, yes और नो, चेक कर लो। तो थ्री भी आ गया, ट्वेल्व भी आ गया, ट्वेंटी सेवन भी आ गया। वैसे फोर्टी एट करेंगे तो थ्री इंटू थ्री का क्यूब, सॉरी फोर का स्क्वायर, थ्री इंटू फोर का स्क्वायर, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन इंटू थ्री, ठीक है। तो ये तो हो गया आप लोगों का एक पैटर्न समझ में आ गया। अभी देखो मैं एक्सप्लेनेशन में आता हूँ और एक्सप्लेनेशन में हम चेक करते हैं कि हमारा वो जो एक्सप्लेनेशन है वो वाला करेक्ट है कि नहीं, मतलब हमने जैसे किया है वो वाला सही हो रहा है कि नहीं, चेक कर लो। मैंने यहाँ पे एक एक्सप्लेनेशन बना दिया है बहुत ही अच्छे से आप लोगों के लिए। तो एक्सप्लेनेशन में क्या दिखा है, correct answer will be one forty seven. तो वो आंसर तो बाद में देखेंगे, पहले हमारा एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। एक्सप्लेनेशन मैंने जैसे आप लोगों को बोला कि थ्री इंटू वन का स्क्वायर थ्री आ जा रहा है, थ्री इंटू टू का स्क्वायर ट्वेल्व आ जा रहा है, थ्री इंटू थ्री का स्क्वायर नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, थ्री इंटू फोर का स्क्वायर सिक्सटीन थ्री जा फोर्टी एट, थ्री इंटू फाइव का स्क्वायर मतलब फाइव का square twenty five, twenty five three जा सेवेंटी फाइव, थ्री इंटू सिक्स का स्क्वायर एक पैटर्न में ही चल रहा है देखो, मतलब थ्री इंटू वन का स्क्वायर, थ्री इंटू टू का स्क्वायर ऐसे पैटर्न में चला, थ्री इंटू सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स थ्री जा वन हंड्रेड एट। तो अभी लास्ट ऑप्शन बचा सेवन का स्क्वायर, जब हम थ्री में मल्टीप्लाई करेंगे then will get how much बच्चों, one forty seven, one forty seven and the correct answer, the correct answer will be one forty seven. तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए, यहाँ पे तो ए भी नहीं लिखा है, but the correct answer will be one forty seven. Is that clear बच्चों? So that is the concept. जैसे कि देखो ये वाला ऐसे स्टार्टिंग में देखने से आप लोगों को नहीं होगा, बट आप लोगों को प्रैक्टिस करना पड़ेगा, प्रैक्टिस करने से जाके ही आप लोगों का आंसर यहाँ पे मिलेगा। सो द यहाँ पे the correct answer will be बच्चों कितना, one forty seven, that is option number A. That is that clear to everyone? I hope सबको क्लियर हो गया होगा। अगर नहीं क्लियर हुआ तो आप लोग पॉज करके देख सकते हो वीडियो को, एक्सप्लेनेशन को, और मैं पीडीएफ इसका दे दूंगा पूरा का, आप लोग वहाँ पे डाउनलोड भी कर सकते हो डिस्क्रिप्शन में। तो that is all about your question number one बच्चों। आई, I hope अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अभी आते हैं बच्चों सीधा क्वेश्चन नंबर टू में।
वही सीरीज वाला क्वेश्चन है, पहले पांच क्वेश्चन हम सीरीज वाला करेंगे, फिर हम आएंगे हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन में, ठीक है। तो यहाँ पे टू नंबर का क्वेश्चन बच्चों क्या लिखा है, देखो अच्छे से देखो, फाइंड द मिसिंग सीरीज। यहाँ पे भी बोला है फाइंड द मिसिंग सीरीज, यहाँ पे भी मिसिंग सीरीज ढूंढना है। बट यहाँ पे बोला क्या है, पहले में बोला है 4.5, फिर बोला है 18, फिर बोला है 2.25, फिर क्वेश्चन मार्क है, फिर one point six seven six eight seven में five comma three three thirty three point seven five, ठीक है। तो अच्छे से अगर आप लोग सीरीज को देखोगे, अगर आप लोग अच्छे से सीरीज को देखोगे, ज़्यादातर में बच्चों क्या होता है आप लोगों को पता है, ज़्यादातर क्वेश्चन में क्या होता है ना, पहला और दूसरा, मतलब पहला और दूसरा का जो मतलब नंबरिंग लिखा रहता है 4.5 और 18, उसके बीच में एक रिलेशन आपको फाइंड आउट करना रहता है। बहुत सारा सीरीज में, ज़्यादातर सीरीज में वैसा होता है, 90% ऑफ द सीरीज में क्या होता है ना, पहला सेकंड का आप लोग को रिलेशन देखना है, फिर सेकंड थर्ड का आप लोग को रिलेशन देखना है, फिर थर्ड फोर्थ का रिलेशन, मतलब कंजिक्यूटिव टर्म्स का आपको रिलेशन देखना है। एक बार एक बार वो रिलेशन आप लोग फाइंड आउट कर लोगे ना, तो कहीं ना कहीं आप लोग को एक मतलब अच्छा सा कॉन्सेप्ट मिल जाएगा। तो अगर मैं देखो ध्यान से अगर देखूँ तो 18 में जब हम 4.5 को डिवाइड कर रहे हैं, 18 में अगर मैं 4.5 को डिवाइड करूंगा, 18 में मैं 4.5 को डिवाइड करूंगा, देन विल गेट 4। क्यों चेक करो, 4.5 4 जा कितना हो रहा है, 18 हो रहा है कि नहीं, 4.5 2 जा तो 9, तो 4.5 4 जा 18 आ गया। तो वहां से क्या मिल रहा है कि 4.5 में अगर मैं 4 मल्टीप्लाई कर रहा हूं देन विल गेट 18। 4.5 में मैं अगर 4 मल्टीप्लाई कर रहा हूं then will get 18। Is that clear ना। तो मैंने पहले क्या किया, 4.5 में 4 मल्टीप्लाई किया। अभी देखो 2.25 और 18 के बीच का रिलेशन क्या है, अगर मैं देखूं 2.5 और 18 के बीच का रिलेशन क्या है, तो हमको क्या पता चल रहा है कि अगर मैं फिर से उसको डिवाइड करना चाहूँ तो 18 को देखो, यहाँ पे हम देखो मैं डायरेक्टली अभी एक्सप्लेनेशन में आ रहा हूँ, मैंने यहाँ पे अच्छे से समझा दिया है, वहाँ पे आप लोगों को अच्छे से क्लियर में समझ में आ जाएगा कि एक्चुअली में क्या हुआ है। देखो पहले में हमने क्या किया था, पहले में हमने क्या किया था बच्चों, पहले में हमने क्या था कि 4.5 में 4 मल्टीप्लाई किया था, विल गेट 18। हमने क्या किया था, 4 मल्टीप्लाई किया था पहला स्टेप में, पहला स्टेप में हमने 4 को मल्टीप्लाई किया था, ठीक है, पहला स्टेप में हमने 4 को मल्टीप्लाई किया था। दूसरा स्टेप में अभी हम क्या करेंगे, देखो दूसरा स्टेप में 18 को अगर मैं 8 में डिवाइड कर रहा हूँ, वो कैसे सर पता चलेगा, तो वो कैसे पता चलेगा अगर आपको सोचना आ रहा है तो 2.25 को 18 में डिवाइड करके देखो, वहाँ पे आपको 8 मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्या करेंगे, अगर मैं 8 को डिवाइड करूंगा, 18 में 8 डिवाइड करूंगा, क्योंकि देखो 18 आ गया और सेकेंड टर्म हमारा डिवाइड करना है 8, तो हमारा 2, तभी जाके हमारा सेकेंड टर्म हमारा 2.25 आ रहा है। तो एक पैटर्न जब आप लोग चूज करोगे तो वो पैटर्न में आप लोगों को क्या दिख रहा है, देखो ये पैटर्न में आप लोगों को दिख रहा है कि पहले में 4 मल्टीप्लाई किए, फिर सेकंड में 8 डिवाइड किए, पहले में 4 मल्टी मल्टीप्लाई किए, फिर 8 डिवाइड किए। फिर थर्ड वाला में क्या आ रहा है, अगर हमारा थर्ड वाला में क्या था, देखो थर्ड वाला में हमारा था कितना 27, थर्ड वाला में 2.25।
थर्ड वाले में हमारा था 2.25। तो यहाँ पे हमारा एक्सप्लेनेशन में हमने क्या किया कि 2.25 में देखो पहले में हमने 4 को मल्टीप्लाई किया था, पहले हमने 4 को मल्टीप्लाई किया था, फिर हमने 8 को डिवाइड किया, फिर मैं टू, देखो 4 4 एक्सटेंड हो रहा है कि नहीं, 4 4 एक्सटेंड हो रहा है ना, तो 4 अगर 4 पहले हुआ फिर 8 हुआ तो ऑब्वियसली नेक्स्ट 12 होगा, तो 12 को मल्टीप्लाई करेंगे। अगर मैं 2.25 को 12 में मल्टीप्लाई करूँगा, अगर मैं twelve point, uh, two point two five को 12 में मल्टीप्लाई करूँगा, will get 27, will get 27, ठीक है, जो कि 27 नहीं है हमारा। यहाँ पे अगर चेक करेंगे तो यहाँ पे आपका 27 नहीं है जो हमको चाहिए था, तो हमको चेक करना पड़ेगा ना सारा पैटर्न हमारा सेम आ रहा है कि नहीं। अगर ये पूरा टोटल पैटर्न पूरा सेम आ गया वही पैटर्न में, तो ऑब्वियसली हमारा आंसर कितना होगा, 27 होगा। तो हमको चेक करना पड़ेगा। तो जब हम चेक कर रहे हैं यहाँ पे देखो 27, फिर देखो हमारा पैटर्न क्या था, पहले हम 4 मल्टीप्लाई किए थे, फिर हम 8 डिवाइड किए, फिर 12 मल्टीप्लाई किया, दोनों ऑब्वियसली फिर 16 डिवाइड करेंगे। तो जब हम 27 में 16 को डिवाइड किया, मेरा आंसर निकल गया 1.6875। मैं बस बता रहा हूँ, मैंने किया है पहले से, तो आप लोग भी करके देख लेना। तो एक पैटर्न आप लोगों को मिल गया अच्छे से। कैसा पैटर्न कि 4 4 4 4 4 यहाँ पे ऐड करते जाएंगे और यहाँ पे मल्टीप्लाई, यहाँ पे डिवाइड, फिर मल्टीप्लाई, फिर डिवाइड, ठीक है। तो ये आ गया आपका 16 भी आ गया, फिर ये आ गया आपका 1.6875। Then क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप में 4 ऐड कर दो तो 20 हो गया, और 20 को मल्टीप्लाई कर दो तो 1.6875 इंटू 20 जब हमने किया तो डायरेक्टली हमारा आंसर कितना निकल गया, थ्री थ्री पॉइंट मतलब थर्टी थ्री पॉइंट सेवन फाइव निकल गया, जो कि हमारा यहाँ पे ऑप्शन था। देखो यहाँ पे चेक कर लो, तो यहाँ पे जब हम देखेंगे तो पहले 4.5 में हमने 4 मल्टीप्लाई किया तो एट, 18 निकला, फिर 18 में फिर से 8 डिवाइड किया तो 2.25 निकला, फिर 2.25 में 12 मल्टीप्लाई किया तो हमारा यहाँ पे जो आंसर निकल रहा है वो किसके साथ इक्वल हो रहा है, 27 के साथ इक्वल हो रहा है, जो कि हमारा पैटर्न को सही मना, मतलब सही आ, वो जज कर रहा है। तो 27 of that is option number C will be your correct answer, क्योंकि उसके बाद हमने क्या किया, 27 में 16 डिवाइड किया तो हमारा निकल गया कितना 1.6875, फिर हमने 1.6775 में जब 20 मल्टीप्लाई कर दिया तो उसका निकल गया 33.75। तो वो पैटर्न को हाँ, वो पूरा सेटिस्फाई कर रहा है। तो in that case we can say that 27 that is your option number C is the correct answer. Is that clear बच्चों? So that is the concept, or this is the, uh, your question number, uh, uh, 2 where the correct answer will be option number C, that is your 27. I hope this is also very much clear. तो देखो पहले पहले में बच्चों जो अगर आप लोग करोगे तो थोड़ा सा कंफ्यूजन लग सकता है, बट धीरे धीरे प्रैक्टिस करेंगे तो ऑब्वियसली आसानी से हो जाएगा, ठीक है। तो सीधा आते हैं क्वेश्चन नंबर 3 में। क्वेश्चन नंबर 2 सबका हो गया होगा, और जो बच्चे देख रहे हैं थोड़ा सा कमेंट में भी बताएंगे कि हाँ सर समझ में आ रहा है, तो मुझे भी लगेगा कि हाँ बच्चे भी देख रहे हैं और समझ में आ रहा है। तो सीधा आते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर 3 में। क्वेश्चन नंबर 3 में एक्चुअली में क्या बोला है, ध्यान से अगर देखेंगे क्वेश्चन नंबर 3 को, यहाँ पे भी मिसिंग सीरीज वाला ही क्वेश्चन मैंने यहाँ पे डाला है। So the question is find the missing series of 2, 3, 8 and 63।
Find the missing series of two three eight and sixty three, sixty three comma dash, उसके बाद क्या होना चाहिए। तो अगर देखो मैंने बोला सीरीज जब भी आप लोग फाइंड आउट करोगे आप लोग को एक पर्टिकुलर मतलब ध्यान से दे-, देखना पड़ेगा नंबर्स को कि कैसे फॉर्मेट में वो दिया गया है, कैसे फॉर्मेट में वो दिया गया है। पहले में है टू, पहले में बच्चों कितना है टू, ठीक है। तो टू और थ्री नेक्स्ट उसका मतलब पहले नंबर है टू, फिर नेक्स्ट नंबर है थ्री, तो उसके अंदर का रिलेशन क्या हो सकता है अगर हम देखेंगे तो देखो टू का अगर देखो मैं एक पैटर्न लगा रहा हूँ कि टू का स्क्वायर, टू का स्क्वायर इक्वल टू कितना होता है फोर होता है, और फोर से मैं वन माइनस कर दिया तो कितना मिला थ्री मिला कि नहीं, चेक करो। अगर मैं फोर से वन माइनस किया तो थ्री मिला कि नहीं, मैं और एक बार कर रहा हूँ। यहाँ पे पहले मैं बॉक्स बना देता हूँ, ये बॉक्स मतलब ये तो क्वेश्चन है, इसको मैंने यहाँ पे लगा दिया। अभी मैं करके दिखा रहा हूँ आप लोगों को। पहले मैंने लिखा है टू, सॉरी पहले अच्छा हाँ पेन ले लिया मैंने। पहले मैंने लिखा टू, अगर मैं टू का स्क्वायर कर रहा हूँ कितना निकल रहा है बच्चों फोर निकल रहा है, तो फोर माइनस वन जब मैं करूँगा कितना निकलेगा थ्री निकलेगा। अभी देखते हैं कि यही पैटर्न में अगर हम करेंगे तो क्या मुझे एट मिल रहा है कि नहीं नेक्स्ट टर्म में। तो नेक्स्ट नंबर कौन है थ्री, तो थ्री का स्क्वायर एक्चुअली कितना होता है नाइन, और नाइन से वन माइनस करूंगा क्योंकि पैटर्न मेरा वैसा है, तो कितना निकल गया एट निकल गया कि नहीं, हाँ सर निकल रहा है। देखो एक पैटर्न आ गया हमारा कि पहला का स्क्वायर माइनस वन अगर करेंगे तो हमको दूसरा नंबर मिल रहा है, फिर दूसरा का स्क्वायर माइनस वन कर रहे हैं तो तीसरा नंबर मिल रहा है। तो क्या एट का स्क्वायर माइनस वन करेंगे तो चौथा नंबर निकलेगा, चेक करते हैं। एट का स्क्वायर बच्चों कितना हो गया आपका सिक्सटी फोर, माइनस वन कर लिए तब कितना निकल गया सिक्सटी थ्री, निकला कि नहीं, हाँ सर निकल गया। तो अगर ऐसा फॉर्मेट में आपका मिल गया तो अभी सीधा एक्सप्लेनेशन में जाते हैं, क्योंकि मैंने ऑलरेडी करके रखा है तो यहीं पे ही आपको समझा देता हूँ। देखो बहुत ही अच्छे से मैंने यहाँ पे करके रखा है कि करेक्ट आंसर तो बाद में देखेंगे, पहले देखो अच्छे से अगर एक्सप्लेनेशन को देखेंगे तो टू का स्क्वायर फोर माइनस वन थ्री निकला है, सेकंड निकल गया, फिर थ्री का स्क्वायर माइनस वन कर दिए तो एट निकल गया जो कि थर्ड नंबर था, फिर एट का स्क्वायर माइनस वन कर दिए तो फोर्थ निकल नंबर निकल गया सिक्सटी थ्री। अभी फिफ्थ नंबर निकालने के लिए फोर्थ का स्क्वायर माइनस वन कर दो, खत्म। सिक्सटी थ्री का स्क्वायर माइनस वन, तो सिक्सटी थ्री का स्क्वायर, स्क्वायर वाला मैंने पाँच सेकंड में कैसे निकालना है आप लोगों को बोल के रखा है, वो तो मैं नहीं बोलूँगा, आप लोग को अगर देखना है Maths Tricks में जाके प्लेलिस्ट में देख सकते हो, और या फिर आप लोग मल्टीप्लाई कर सकते हो। तो सिक्सटी थ्री का स्क्वायर होता है हमारा थ्री नाइन सिक्स नाइन, वहाँ से वन माइनस कर दो, देन विल गेट कितना six three nine six eight, three nine six eight will be our correct answer. ठीक है बच्चों, तो यहाँ पे चेक करते हैं थ्री नाइन सिक्स एट कहाँ पे है, कहाँ पे है बच्चों, option number C will be our correct answer, three nine six eight is our correct answer. So I hope बच्चों थ्री नंबर क्वेश्चन भी बहुत ही आसानी से आप लोगों का हो गया होगा। और एक बात मैं बोलना चाहता हूँ कि जब भी आप लोग ये Videos को देख रहे हो तो पहले आप लोग खुद से पॉज करके ट्राई करने का कोशिश करो, ठीक है, फिर नहीं होगा तो आप लोग एक्सप्लेनेशन वीडियो देख सकते हो। सो दिस इज बच्चों all about your question number three. तो मैंने देखो यहाँ पे जैसे चार फोर नंबर में आ गया, तो मैं पहले आप लोगों को प्रीफर करूँगा कि आप लोग पॉज करके एक बार ट्राई करो खुद से, एक बार ट्राई करो खुद से कि कर पा रहे हो कि नहीं। अगर कर पा रहे हो फिर एक्सप्लेनेशन चेक करो कि आंसर सही निकल रहा है कि नहीं। अगर निकल गया तो अच्छी बात, नहीं निकला तो देख के कर सकते हैं। Find the missing series four number मैंने पहले ही से बता के रखा था कि पहला पांच क्वेश्चन हम फाइंड द मिसिंग सीरीज वाला करेंगे, फिर नेक्स्ट में हम जाएंगे थोड़ा सा मैथमेटिकल Reasoning में, ठीक है। अच्छा, ये वाला क्वेश्चन को थोड़ा देखेंगे। यहाँ पे भी एक सीरीज गिवन है एक्चुअली फोर नंबर में, फाइंड द मिसिंग सीरीज। पहले में लिखा है टू, फिर लिखा है सिक्स, फिर लिखा है ट्वेल्व, फिर लिखा है ट्वेंटी, फिर लिखा है थर्टी, फिर लिखा है फोर्टी टू, फिर लिखा है फिफ्टी सिक्स। देन ये देखो, ये बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, अगर थोड़ा सा आप लोग ब्रेन लगाओगे तो कहीं ना कहीं आप लोग इसको कर लोगे, आई होप, क्योंकि बहुत ही आसान सा सवाल है ये वाला, ठीक है। तो आई होप आप लोग बच्चों कर लोगे, ट्राई कर सकते हो आप लोग। देखो फाइंड द मिसिंग सीरीज, पहले है टू, अगर मैं ध्यान से थोड़ा सा दिमाग लगाऊं तो पहले है वो बोल रहा है टू, तो टू कैसे फॉर्म होता है? अगर मैं थोड़ा सा ध्यान लगाऊं तो वन इंटू टू टू होता है, जैसे कि मुझे पता है। क्यों मैंने ऐसा किया? क्योंकि सर टू इंटू वन भी तो कर सकते हैं, बट मैंने ये वन इंटू टू क्यों किया? क्योंकि नेक्स्ट टर्म हमारा थ्री सिक्स था, तो अगर मैं बच्चों अगर टू इंटू थ्री करूंगा तो कितना निकल रहा है, सिक्स निकल रहा है कि नहीं? नेक्स्ट हमारा बारह है तो थ्री इंटू फोर करूंगा तो पैटर्न समझ में आया? कुछ कुछ पैटर्न समझ में आया? टू को हम वन इंटू टू लिखे, टू थ्री जा सिक्स, थ्री फोर जा ट्वेल्व, फिर फोर फाइव जा ट्वेंटी। समझ रहे हो? हाँ सर समझ रहे हैं, सीधा एक्सप्लेनेशन में आते हैं। यस सर समझ गए। कैसे होगा चेक करो। क्वेश्चन नंबर फोर में क्या हो गया, वन इंटू टू टू पहला term, two into three six दूसरा term, three into four twelve तीसरा term, four into five twenty fourth term, five into six thirty fifth term, six into seven forty seven forty two seventh sixth term, seven into eight fifty six seventh term, so the last term will be eight into nine that is seventy two. So check करते हैं बच्चों सेवेंटी टू है कि नहीं। हाँ सर सेवेंटी टू है। और सेवेंटी टू कहाँ पे है? ऑप्शन नंबर सी में। So therefore the option number C seventy two is our correct answer. Is that clear बच्चों? बहुत ही सिंपल सा है, मैं ज़्यादा टाइम नहीं लेना चाहता, ये बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था इसीलिए ये वाला भी हो गया, ठीक है। तो आई होप ये वाला भी आप लोग कर लिए हो गए, बट ट्राई करना पड़ेगा। पहले आप लोग खुद से ट्राई करो, मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि पहले आप लोग पॉज करके पहले खुद से ट्राई करने का कोशिश करो, हो गया तो अच्छी बात, नहीं हुआ तो एक्सप्लेनेशन तो है, उसको आप लोग चेक कर सकते हो, ठीक है बच्चों। Find the missing series five number में आते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव में। फाइव नंबर में वो क्या बोला है? फाइव नंबर में वो बोला है कि और एक मिसिंग सीरीज दिया है, जैसे कि one seven three nine six twelve ten sixteen and fifteen बोला है, ठीक है। तो वो बोला है कि नेक्स्ट टर्म क्या है, मतलब last term, last term of the series क्या होना चाहिए। अच्छा, ध्यान से अगर देखोगे आप लोग, ध्यान से अगर देखेंगे ये चेहरे को, तो देखो मैं पहला टर्म लिया वन, फिर थ्री लिया, फिर सिक्स लिया, फिर टेन लिया, फिर फिफ्टीन लिया, एक एक छोड़ के।
क्यों मैंने लिया सर इसे? क्योंकि मुझे उसमें कुछ कुछ रिलेशन दिख रहा है। पहले मैंने वन लिया, फिर थ्री लिया, फिर सिक्स लिया, फिर टेन लिया, फिर फिफ्टीन लिया। क्या देख रहे हो बच्चों, क्या देख रहे हो आप लोग? सर हम देख रहे हैं कि वन और थ्री का डिस्टेंस है, डिफरेंस है टू, थ्री एंड सिक्स का डिफरेंस है थ्री, सिक्स एंड टेन का डिफरेंस है फोर, टेन एंड फिफ्टीन का डिफरेंस है फाइव। वेरी गुड, ये हमको दिख गया, ये तो बच्चों हमको दिख गया। तो अभी देखो सेवन और नाइन जो बाकी बच गया, सेवन क्या क्या बचा सर? पहले बचा सेवन, फिर बचा नाइन, फिर बचा ट्वेल्व, फिर बचा सिक्सटीन। अभी आप लोग खुद बताओ, पहले से खुद ही बताओ आप लोग मुझे, मैं नहीं बताने वाला। सेवन और नाइन का डिफरेंस बच्चों कितना है? टू है, हाँ सर। नाइन और ट्वेल्व का डिफरेंस कितना है बच्चा? थ्री है, हाँ सर। ट्वेल्व एंड सिक्सटीन का डिफरेंस कितना है बेटा? फोर है, हाँ सर। तो सिक्सटीन और नेक्स्ट का डिफरेंस कितना होना चाहिए? फाइव होना चाहिए। तो सिक्सटीन में फाइव ऐड कर दो, सो आंसर विल बी कितना बच्चों? ट्वेंटी वन, हाँ sir. So the correct answer will be कितना? ट्वेंटी वन, हाँ सर। सो हमारा जो आंसर निकल के आ गया बच्चों, क्या हो गया बताएंगे जल्दी, twenty one, that is option number D is our correct answer. Is that clear? Is that clear बच्चों? फिर भी अगर आप लोगों को कंफ्यूजन लग रहा है, मैं एक्सप्लेनेशन भी दिखा देता हूँ आप लोगों को। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा ऐसे कर दिया, वहाँ पे ऐसे मैंने कर किया था, मैंने यहाँ पे ऐसे कर दिया। चेक कर लो जल्दी से, वही है, वही मैंने किया है यहाँ पे। पहले वन, फिर थ्री, फिर सिक्स, फिर टेन, फिर फिफ्टीन, उनका डिफरेंस टू थ्री फोर फाइव था। फिर जब जो जो बच गया था सेवन नाइन, उनका डिफरेंस था टू, सेवन नाइन ट्वेल्व, उसका डिफरेंस था थ्री, फिर ट्वेल्व सिक्सटीन, उसका डिफरेंस था फोर। तो बाकी जो बचेगा उसका डिफरेंस कितना होगा? लास्ट नंबर चाहिए था सिक्सटीन और उसका डिफरेंस फाइव होना चाहिए था, तो फाइव होगा मतलब सिक्सटीन में फाइव ऐड कर दो, will get twenty one. So therefore बच्चों कितना हो गया ट्वेंटी वन, जो कि हमारा ऑप्शन नंबर कौन सा था देखो, ट्वेंटी वन हमारा ऑप्शन नंबर कौन सा था देखो, ट्वेंटी वन हमारा option number D is our correct answer. I hope बच्चों ये फाइव नंबर भी बहुत ही अच्छे से आप लोग को क्लियर हो गया होगा। ठीक है, ठीक है, आते हैं हमारा ये जो सीरीज वाला क्वेश्चन था, पांचों क्वेश्चन मैंने बहुत ही अच्छे से समझा दिया एंड आई होप कि आप लोग भी समझ गए होंगे। अभी आते हैं थोड़ा सा Maths क्वेश्चन में, एलसीएम एचसीएफ वाला क्वेश्चन। मैंने आज का जो टॉपिक लिया है वो एलसीएम एचसीएफ के ऊपर लिया है, तो इसको थोड़ा सा देखते हैं बच्चे। बहुत बार बहुत ही सिंपल क्वेश्चन होता है, बट बच्चे क्या करते हैं ना, बहुत बार इसमें रॉन्ग हो जाता है बच्चों का। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में आते हैं बच्चों, the product of LCM and HCF of two numbers is forty eight बोला है। देखो ये नॉर्मल क्वेश्चन नहीं है, ऐसे दिखने से नॉर्मल दिख रहा है बट थोड़ा सा समझना पड़ेगा and hit and trial method apply करना पड़ेगा। तो product of LCF and LCM of two number is forty eight, वो बोला है कि एलसीएम और एचसीएफ का प्रोडक्ट वो दिया नहीं है कुछ भी, बट प्रोडक्ट बोला है forty eight and difference of two numbers is eight. उन दोनों का डिफरेंस मतलब एलसीएम एचसीएफ का डिफरेंस नहीं, दो नंबर का डिफरेंस बोला है, दो नंबर का डिफरेंस बोला है Eight. Find the numbers बोला है। So the product of LCM and HCF of two number is fourteen. और आपको पता है कि प्रोडक्ट ऑफ एलसीएम एचसीएफ जितना होता है, आपको अच्छे से पता है कि एलसीएम इंटू एचसीएफ का प्रोडक्ट जितना होता है, टू नंबर्स, मतलब अगर टू नंबर को मैं ए और बी ले रहा हूँ उनका प्रोडक्ट भी उतना होता है। ये तो आपको पता है, टेंथ क्लास में हमने पढ़ के रखा है, जो बच्चा टेंथ में भी है वो भी ये क्वेश्चन कर सकता है। हमको पता है कि LCM of HCF of any two number will be equal to the product of these two number, that is A and B. तो सपोज मैंने नंबर ले लिया ए एंड बी, मैंने दो नंबर ले लिया बच्चों, कितना, ए एंड बी। तो अभी मैं क्या करूंगा, उनका प्रोडक्ट कितना दिया है, ध्यान से देखो, प्रोडक्ट दिया है फोर्टी एट, ए इंटू बी दिया है फोर्टी एट, और उनका डिफरेंस कितना दिया है बच्चों, आठ, eight, A minus B is eight, तो लिखा है ना यहाँ पे difference is two number is eight and the product, कहाँ पे लिखा है प्रोडक्ट, प्रोडक्ट तो नहीं लिखा है but product of HCF LCM लिखा है, मतलब यहाँ पे ऑब्वियसली ये प्रोडक्ट दे दिया फोर्टी एट। तो अभी आपको निकाला, तो देखो मैं इसको चाहूँ तो सॉल्व करके कर सकता हूँ, ऐसे सॉल्व करके A B equal to forty eight, A minus B, A plus B का होल स्क्वायर का फॉर्मूला आइडेंटिटी पुट करके भी कर सकता हूँ, बट हमारे पास इतना टाइम नहीं है कि हम सॉल्व करके करेंगे, तो हिट एंड ट्रायल मेथड कर लो। क्या सर कैसे, वो कैसे करते हैं, देखो बहुत ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। यहाँ पे जितना ऑप्शन दिया है आपका, जैसे कि one forty eight, six eight, three sixteen, four twelve and none of this, यहाँ से ऑप्शन एक बार एक बार बस कर लो। जैसे कि प्रोडक्ट हमारा फोर्टी एट होना चाहिए और माइनस करेंगे तो एट होना चाहिए, अगर कोई सा भी सेटिस्फाई कर रहा है then that will be the answer, खत्म कहानी। तो कैसे सर करेंगे, मैं इसको इरेज कर देता हूँ फिर। तो सर कैसे करेंगे आप थोड़ा करके दिखाइए। देखो हमारा क्वेश्चन था ये वाला, मैंने इसको थोड़ा बॉक्स कर देता हूँ, बॉक्स करने से थोड़ा अच्छा दिख रहा है। अभी देखो हमारा क्या था ना, ए सॉरी कहाँ गया पेन, हाँ स्टार्टिंग स्टार्टिंग हो रहा है इसलिए थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है, ठीक है। A B equal to forty eight है, A minus B equal to कितना है बच्चों, एट है। देखो पहले मैं इस ये अगर मैं लूंगा वन फोर्टी एट तो प्रोडक्ट फोर्टी एट हो रहा है बट माइनस में एट नहीं आ रहा। हाँ सिक्स एट का प्रोडक्ट फोर्टी एट आ रहा है, मतलब six into eight forty eight हो रहा है बट माइनस करने से टू आ रहा है, टू या माइनस टू नहीं होगा। थ्री सिक्सटीन में भी प्रोडक्ट फोर्टी एट आ रहा है बट ए माइनस बी करने से एट नहीं आ रहा है, सिक्सटीन माइनस थ्री करेंगे तो कितना थर्टीन आएगा और या फिर माइनस थर्टीन आएगा। बट अगर मैं फोर एंड ट्वेल्व ले रहा हूँ तो फोर ट्वेल्व जा फोर्टी एट भी आ रहा है एंड ट्वेल्व माइनस फोर एट भी आ रहा है। तो सीधा बात नो बकवास बच्चों, सीधी बात नो बकवास, क्लियर है बच्चों। स्प्राइट पी लो and four and twelve will be the correct answer, खत्म। कैसे हुआ सर, कैसे पता चला, विदाउट सॉल्विंग कैसे कर लिया? अरे वही तो बोलते हैं हिट एंड ट्रायल मेथड, आप लोग को फॉर्मेट पता चल गया और फिर उसको पुट करके देख लो जो उसमें सेटिस्फाई कर रहे हैं, obviously that will be the correct answer, खत्म कहानी, ठीक है। फिर भी इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं, मैं कर किया हूँ तो थोड़ा सा मेहनत किया हूँ तो उसको भी दिखा देता हूँ आप लोगों को। So that is your explanation of question number six where the answer is four and twelve. Explanation वही था कि दो नंबर को हमने ए बी ले लिया था, फिर मैंने क्या किया ना, प्रोडक्ट इज फोर्टी एट और ए माइनस बी इज एट, तो मैंने पुट करके दिखा तो ट्वेल्व और ट्वेल्व माइनस फोर एट आ रहा है, ट्वेल्व फोर जा फोर्टी एट आ रहा है, so that will be the correct answer, खत्म कहानी, ठीक है। सेवन नंबर में आते हैं, सेवन नंबर में जल्दी से सेवन नंबर में आते हैं। ये वाला अच्छा क्वेश्चन है एक बच्चों, चेक करेंगे, क्वेश्चन को पढ़ेंगे, पहले खुद से ट्राई करेंगे, दो मिनट पाँच मिनट लेके खुद से ट्राई करो, नहीं होगा तो हम बता देंगे। ये ये देखो, ये तो एक छोटा सा टेंथ क्लास का बच्चा भी कर सकता है, ये एक टेंथ क्लास का बच्चा भी कर सकता है। जब भी वो टुगेदर वाला बोलता है तो टुगेदर वाला जब भी बोलता है हमको पता है कि वहाँ पे हमको एलसीएम निकालना रहता है, सीधी सी बात है। तो एलसीएम निकाल दो वो टाइम्स का, फिर ऐड कर देना। बोला है कि four different electronic device में के बीप, मतलब बीप मतलब जो अलार्म लगाते हैं, after every thirty minutes, one hour, one hour thirty minutes and one hour forty five minutes respectively. All the device beep together at twelve noon. पहले में वो ट्वेल्व नून में हुआ था beep, they will again beep together at dash. Next वो कब करेंगे? तो ऑब्वियसली ये जो टाइमिंग्स दिया है ना बच्चों आप लोगों को, ये जो टाइमिंग्स दिया है आप लोगों का, वो टाइमिंग्स का क्या करेंगे, एलसीएम निकाल देंगे, then will get the answer, खत्म। तो जैसे कि टाइमिंग्स में पहले मैं बोला है थर्टी, थर्टी मिनट, ये मिनट में दिया तो थर्टी मिनट हो गया, वन आवर दिया है तो ये सिक्सटी मिनट हो गया, वन आवर थर्टी मिनट दिया है तो ये नाइन्टी मिनट हो गया, and one hour forty five minute दिया है तो ये एक घंटा फोर्टी, एक घंटा फोर्टी फाइव मिनट्स मतलब बच्चों कितना हो गया आपका वन हंड्रेड फाइव मिनट्स हो गया। तो आपका उस, उसका एलसीएम निकाल दो, जितना निकलेगा उसको ट्वेल्व नून, ट्वेल्व नून में ऐड कर देंगे। तो मैंने यहाँ पे एक्सप्लेनेशन करके रखा है और इसमें ज़्यादा टाइम मैं नहीं ले रहा, यहाँ पे ज़्यादा टाइम मैं नहीं ले रहा। सेवन नंबर का यहाँ पे एक्सप्लेनेशन देखो आप लोग, यहाँ पे सेवन नंबर का एक्सप्लेनेशन मैंने कर दिया है। क्या बोला है करेक्ट आंसर जो पहले देख लेते हैं, एलसीएम निकालने मतलब टुगेदर वाला ऐसा जो भी क्वेश्चन होता है उसमें आपको क्या निकालना पड़ता है, एलसीएम निकालना पड़ता है। तो पहले मैंने यहाँ पे थर्टी, जैसे कि थर्टी मिनट था, वन आवर का sixty minute, one hour thirty minute का नाइन्टी मिनट और वन आवर फोर्टी फाइव मिनट का वन हंड्रेड फाइव मिनट। तो उसका जब एलसीएम, ये एलसीएम तो आप लोग निकाल सकते हो, ये तो मैंने निकाल के रखा है, तो वन टू सिक्स जीरो मिनट निकला, बट उसको आवर में कन्वर्ट करेंगे तो वो हो गया आपका ट्वेंटी वन आवर। तो उसको किस में ऐड करना है, पहला वो बजा था आपका ट्वेल्व नून में, ट्वेल्व नून में हुआ था उसका बीप प्लस ट्वेंटी वन आवर्स, तो ऑब्वियसली वो नाइन ए एम ही होगा ना, ट्वेल्व नून का, ट्वेल्व नून का अगर ट्वेंटी वन आवर ऐड करेंगे तो ट्वेल्व नून का ट्वेल्व नून, उससे थ्री माइनस कर दो तो नाइन ए एम ही हो रहा है ना, तो nine A M will be the correct answer. Check करते हैं नाइन ए एम है कि नहीं बच्चों, नाइन ए एम है कि नहीं, यस सर नाइन ए एम है, so nine A M that is option number C is our correct answer. Is that clear बच्चों? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, जैसे भी ऐसे एलसीएम एचसीएफ ये टेंथ लेवल का ही क्वेश्चन है, ठीक है ना, बहुत ही, बट कभी कभी क्या होता है ना भूल जाते हैं हम, तो इसको याद रखने के लिए आप लोग को टुगेदर वाला एक ट्रैक वाला क्वेश्चन था जिसमें कि दो तीन जन ऐसे एक बार भागते हैं तो कितना देरी बाद दो लोग जाके मीट करेंगे टुगेदर में, तो इसे ऐसा वाला क्वेश्चन में आप लोग को एलसीएम का कॉन्सेप्ट लगाना है। और अगर बोला है कितना टाइम बाद, तो वहाँ पर क्या कर देना है आप लोग को, उसको ऐड कर देना है, जितना भी एलसीएम निकलेगा उसको ऐड कर देना है। एट नंबर क्वेश्चन में आते हैं बच्चों, यहाँ पे वो एलसीएम ही निकालने बोला है, बट एक मतलब अच्छा वाला एक दे, दे दिया है एक्स स्क्वायर वाला टर्म में, मतलब अलजेब्रिक का एलसीएम निकालना है। यहाँ पे थोड़ा सा आप लोग थोड़ा सा मॉडिफाई कर देना बच्चों, ये जो टर्म लिखा है ना आप लोगों का सेकंड टर्म, ये थ्री, ये जो ऐसा कुछ लिखा है ये एक्चुअली में क्या है ना, three x to the power four है, तो three x to the power four plus twelve x cube, फिर तो दिख रहा है, और twelve x cube minus fifteen x square, ये दिख रहा है, ये तो दोनों दिख रहा है। ये वाला जो ये ऐसे लिखा है उसको ऐसे कट करके यहाँ पे three x to the power four लिख देना, ठीक है, three x to the power four लिख देना। अच्छा, तो ये तो क्वेश्चन है, क्वेश्चन आप लोगों ने देख लिया, बोल दिया व्हाट इज द एलसीएम। तो पहले फैक्टराइज कर लेते हैं इसको, तो फैक्टराइज थोड़ा बड़ा है इसलिए मैं डायरेक्टली एक्सप्लेनेशन ही आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ। पहला का एक्सप्लेनेशन देखो, मतलब पहला का फैक्टराइजेशन देखो, जैसे कि आप लोगों को फैक्टराइजेशन तो आता है ना, फैक्टराइज करना बस उसको मिडिल टर्म फैक्टराइजेशन करना है, कुछ भी करना है। तो पहला का फैक्टराइजेशन कुछ इस तरीके का है, दिस इज द फैक्टराइजेशन, ठीक है, ये तो कर सकते हो। Six x cube plus sixty x square plus one fifty x था, वहाँ से मैंने क्या किया ना सिक्स एक्स कॉमन ले लिया, तो यहाँ पे हो गया हमारा x square plus ten x plus twenty five, उसको मिडिल टर्म फैक्टराइजेशन कर दिया, तो बना मेरा कितना बच्चों six x into x plus five into x plus five, तो एक्स प्लस फाइव का होल स्क्वायर हो गया। सिक्स एक्स को भी मैं पूरा मतलब फैक्टराइज कर दूँ क्योंकि एलसीएम में फैक्टराइज का जरूरत होता है, तो six into two into x into x plus five का होल स्क्वायर। मैं थोड़ा सा बच्चों मतलब जल्दी बोल रहा हूँ क्योंकि वीडियो लेंदी नहीं करना चाहता, क्योंकि सारा क्वेश्चन को हमको कवर भी करना है, इसलिए ये हो गया आपका फैक्टराइजेशन, ठीक है ना, ये तो हो गया। अभी सेकंड फैक्टराइजेशन में आते हैं, सेकंड वाला हमारा टर्म क्या था, ये वाला टर्म था हमारा सेकंड वाला, that is your this one, three x four plus twelve x cube minus fifteen x square. वहाँ से थ्री एक्स को मैंने कॉमन ले लिया, थ्री एक्स स्क्वायर को कॉमन ले लिया, तो ये यहाँ पे फिर से आ गया x square plus four x minus five, middle term factorization किया तो यहाँ पे बचा three x square plus three x square whole into x plus five into x minus one, इसको फिर से मल्टीप्लाई मतलब फैक्टराइज कर दिया तो three into x square into x plus five into x minus one हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे फिर एलसीएम कितना हो जाएगा, फिर देखो एलसीएम में क्या होता है ना, हमारा सेम सेम टर्म्स का मैक्सिमम पावर को लेता है, सेम सेम टर्म का मैक्सिमम पावर। इसका फैक्टराइजेशन कितना हुआ था देखो इतना हुआ था, और इसका फैक्टराइजेशन कितना हुआ है, इतना हुआ है। तो देखो क्या क्या लेंगे फिर हम, यहाँ से थ्री है, यहाँ पे थ्री है, मैक्सिमम थ्री है तो पहले थ्री को रखें, फिर यहाँ पे टू है, यहाँ पे देखो थ्री है, थ्री है, मैक्सिमम रखे, टू है, यहाँ पे टू नहीं है तो टू को रखेंगे, तो यहाँ पे टू को रखे, देखो यहाँ पे एलसीएम में नीचे में लिख रहा हूँ, नीचे में लिख रहा हूँ, फिर यहाँ पे एक्स है, यहाँ पे एक्स स्क्वायर है, तो ऑब्वियसली एक्स स्क्वायर को लेंगे, यहाँ पे थ्री को लिए, यहाँ पे टू को लिए, यहाँ पे एक्स, एक्स सबसे ज़्यादा पावर तो एक्स स्क्वायर के लिए, यहाँ पे एक्स प्लस फाइव का होल स्क्वायर है, यहाँ पे एक्स प्लस फाइव है, तो ऑब्वियसली उसका ज़्यादा पावर that x plus five का होल स्क्वायर को लेंगे, और यहाँ पे x plus x minus one है, यहाँ पे नहीं है, मतलब ऑब्वियसली इसका एक्स माइनस वन लेंगे, तो three into two into x square into x minus one into x plus five का होल स्क्वायर। तो आपको पता है एलसीएम में जब भी फैक्टर्स को ले, फैक्टर्स को लेते हैं, फैक्टर्स का सबसे मैक्सिमम पावर को लेते हैं और एचसीएफ में सबसे मिनिमम पावर को लेते हैं, ठीक है। तो हो गया आपका, ये हो गया, तो उसको मल्टीप्लाई करके रखेंगे तो six x square whole into x plus x plus five का whole square into x minus one, यही है। सो चेक करते हैं यहाँ पे कौन सा ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ पे six x square whole into x plus five का होल स्क्वायर इंटू ये वाला कौन सा ऑप्शन है, option number A, option number A बच्चों is the correct answer. I hope कि ये वाला कॉन्सेप्ट भी समझ में आ गया होगा। ये भी टेंथ लेवल का ही क्वेश्चन है, जो बच्चा टेंथ नाइन में भी पढ़ा होगा ये भी कर चुके होंगे, बट कभी कभी क्या होता है ना भूल जाते हैं, तो उसको थोड़ा सा संभाल के रखेंगे। एट नंबर इज कंप्लीटेड बच्चों, इसका एक्सप्लेनेशन भी मैंने करवा दिया, बड़ा थोड़ा एक्सप्लेनेशन था इसलिए।
बट मैं पीडीएफ दे दूंगा आप लोग वहाँ से, अगर नहीं समझ में आएगा तो आप लोग कर सकते हो। नाइन नंबर में आते हैं बच्चों। नाइन नंबर में वो बोला है क्या, देखो बोला है कि ये एक आ, मतलब डिवीजन डिवीजन टाइप का क्वेश्चन है। बोला है, सॉरी थोड़ा बॉक्स बना देते हैं इसको। हाँ, वो बोला है बच्चों देखो क्वेश्चन में, on dividing a number by four the remainder is two, the quotient so obtained when divided by five leaves the remainder three, now the quotient so obtained then divided by six leaves the remainder five, then the last quotient is seven. तो वो बोल रहा है कि लास्ट, अब इसको क्या करोगे ना आप लोग, लास्ट मतलब इस तरीके का क्वेश्चन को आपको लास्ट से चेक करना है, लास्ट से चेक करना है मतलब लास्ट से जाना है और आपको चेक करना है कि क्या बोला है। वो बोला है कि ऑन डिवाइड, इसमें कौन सा कॉन्सेप्ट लग रहा है बताओ, यहाँ पे कौन सा कॉन्सेप्ट लग रहा है, that is divisor into quotient plus remainder, remainder equal to dividend. It is not reminder, okay. बहुत बच्चे रिमाइंडर बोलते हैं, रिमाइंड मतलब रिमाइंड करना, याद करना, but it is remainder, that is remain, जो बच जाता है। तो यहाँ पे बच्चे बहुत आर को रिमाइंडर रिमाइंडर बोलते हैं, तो उसमें थोड़ा सा ध्यान रखना है। तो divisor into quotient plus remainder is equal to dividend, ये तो पता होगा। लास्ट से अगर देखेंगे आप लोग, लास्ट से अगर आप लोग देखोगे अच्छे से तो लास्ट सेंटेंस पढ़ो, वो बोला है कि now the quotient so obtained when divided by six, मतलब क्यू हो गया सिक्स, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं, क्यू हो गया six, leaves the remainder five, R हो गया, आर हो गया फाइव, ठीक है, and last quotient is sorry, now the quotient so obtained when divided by six, sorry sorry वो हो गया आपका डिवाइडेड बाई फाइव बोल रहा है ना, आ, रुको मैं भी यहाँ पे कंफ्यूज हो गया ना, ये ये फिर से पढ़ेंगे लास्ट सेंटेंस को। Now the quotient so obtained when divided by six, divided by six means divisor हो गया सिक्स, मींस डी हो गया सिक्स, ठीक है, सॉरी मैं वहां पे क्वेश्चन पढ़ लिया था। लीव्स द रिमाइंडर फाइव, तो आर हो गया five, leaves the remainder five and the last quotient is seven, तो क्वोशेंट इज सेवन, ठीक है। तो क्या हो जाएगा देखो, six into seven plus five means divisor into quotient plus remainder, तो एक कुछ निकलेगा फोर्टी सेवन हो जाएगा, मतलब forty two plus five forty seven, तो ये निकला क्या फोर्टी सेवन। तो इसको एक्सपांड करके चलो कि जो भी क्वेश्चन निकलेगा सेकंड का क्वेश्चन निकलेगा फोर्टी सेवन, तो फोर्टी सेवन को फिर से करेंगे, फोर्टी सेवन हो गया क्वेश्चन, उसका डिवाइजर वो देखो when divided by five leaves the remainder three, मतलब आर मिल गया थ्री, फाइव मिल गया हमारा डिवाइजर और फोर्टी सेवन यहाँ से मिल गया मुझे क्वेश्चन। तो उसको करके और एक करेंगे तो उसका एक्सप्लेनेशन में डायरेक्टली मैं जा रहा हूँ, उसमें आप लोगों को समझा दूंगा, ज़्यादा अच्छे से समझ में आ जाओगे। देखो पहले हमारा टर्म क्या था, दिस इज द एक्सप्लेनेशन. देखो पहले में क्या क्या था हमने, हमारा जो फॉर्मूला होता है क्या होता है, divisor into quotient plus remainder equal to dividend. तो पहला हमारा डिवाइजर कौन था सिक्स, और सेवन था क्वोशेंट और फाइव था रिमाइंडर, वो निकला था फोर्टी सेवन। तो ये नेक्स्ट का भी क्वोशेंट हो गया फोर्टी सेवन, और वो डिवाइजर था फाइव और रिमाइंडर था थ्री, तो forty seven into five plus three हो गया टू थर्टी एट। अभी ये हो गया थर्ड का क्वोशेंट, तो थर्ड का क्वोशेंट हो गया और फोर हो गया हमारा डिवाइजर जो कि क्वेश्चन में गिवन है, और two is the remainder, leaves the remainder two बोला था, तो two thirty eight into four plus two that is nine fifty two plus two that will become nine fifty four. तो nine fifty four will be the correct answer. Nine fifty four check करते हैं, nine fifty four is there any nine fifty four over here? Yes, option number B nine fifty four is the correct answer. ठीक है बच्चों, तो इसको मैंने कैसे क्या समझ में आया, ये वाला क्वेश्चन को आप लोग को जब ऐसा कुछ क्वेश्चन दिया रहेगा जहाँ पे कि लास्ट से वो पूछा होगा तो आप लोग को लास्ट से इसको स्टार्ट करना है, ठीक है ना। इसको लास्ट से स्टार्ट करके आप लोग को अच्छे से इसको क्लियर करना है। एंड आई होप ये वाला क्वेश्चन भी क्लियर है बच्चों। नाइन नंबर का क्वेश्चन भी बहुत ही अच्छे से क्लियर है। This is the your explanation. PDF में दे दूंगा, उसका टेंशन नहीं है। जो बच्चा नहीं लिख पा रहा है थोड़ा जल्दी जल्दी में तो उसका पीडीएफ भी मिल जाएगा आप लोगों को, उसको संभाल के रख देना। अच्छा, इसको देखते हैं बच्चों। The HCF and LCM of two number is eight and forty eight respectively. If one of the number is twenty four then other number. <laughs> ये बच्चा, ये तो आप लोगों को मैं दे दे रहा हूँ, ये आप लोग एटलीस्ट कर सकते हो। आई होप कि बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। आ, मैंने क्या सिखाया है आप लोगों को, देखो H C F into L C M, just इसको हमने यूज भी किया था। H C F into L C M equal to A into B, means number का product equal to H C F into L C M, number का product equal to H C F into L C M. तो यहाँ पे नंबर का एक नंबर दे दिया है ऑलरेडी, तो क्या करेंगे, देखो फोर्टी एट एक एच सी एफ है, एल सी एम कितना है एट है, डिवाइडेड बाय एक नंबर कितना है ट्वेंटी फोर, डिवाइड कर दो ट्वेंटी फोर टू जा फोर्टी एट, एट टू जा sixteen, sixteen is the correct answer. खत्म कहानी, sixteen is the correct answer बच्चों, खत्म कहानी। देखो कितना क्विकली हो गया। फिर भी एक्सप्लेनेशन जैसे कि मैंने लिखा है तो आप लोगों को मैं दिखाऊंगा ऑब्वियसली, तो this is the explanation, jokes apart. तो हमको पता है कि H C F into L C M equal to product of two numbers, वैसे H C F into L C M by one number is another number, तो यहाँ पे डिवाइड कर देंगे तो eight into forty eight by twenty four that is x, मतलब जो भी नेक्स्ट नंबर निकलना चाहिए उसको कट करेंगे तो sixteen will be the correct answer. Sixteen will be the बच्चों which one? sixteen, that is option number D is the correct answer. Sir none of these क्यों दिया है, वो बस एक ऑप्शन रहता है बच्चों को डराने के लिए। तो in that case ten ten number, in that ten number question sixteen is the correct answer. ठीक है बच्चों, thank you so much. I hope कि आज का जो मैंने एक मतलब ट्राई किया था एक वीडियो करने के लिए, वो बहुत ही मतलब मैंने ट्राई तो किया, कहीं पे अगर कहीं पे थोड़ा सा गलती वलती हो गया, कहीं पे लिखना विखना में गलत हो गया तो थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना, बट uh, बस यही है एम लेके मैंने किया था कि कुछ ना कुछ थोड़ा सा आइडिया आप लोग को दे दूं और थोड़ा हम इसको सुधारेंगे। आज थोड़ा बहुत गलती मतलब इधर उधर हुआ, वीडियो थोड़ा सा स्टेबल नहीं हो पाया, कहीं कहीं पे मैं थोड़ा ज़्यादा बोल गया, कहीं कहीं पे कम बोल गया, बट धीरे धीरे उसको भी एक्सपांड करेंगे, हम भी धीरे धीरे सीख रहे हैं। मैं जैसे कि मेरा आप लोगों को पता है कि हमारा जो टैगलाइन है चैनल का, बहुत ही अच्छे से मैं हमेशा आप लोगों को वही यूज करता हूँ, जो कि आप लोग भी कहीं ना कहीं उसको रिलेट कर पा रहे हो, that is your keep learning. हमेशा लाइफ में आप लोग को लर्न करते रहना है, Keep Learning, आप लोग को लर्न करते रहना है, चाहे वो आप लोग कितने भी बड़े हो जाए, चाहे आप कितने भी बहुत ही अच्छे से पोजीशन में पहुंच जाएं, बट आपको लाइफ में लर्न करना पड़ेगा हर दिन, तभी जाके आप लोग कुछ सीखोगे। मैं भी जैसे कि लर्न कर रहा हूँ, कभी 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 गलती हो जाता है, बट उसको सुधारना ही, गलती को सुधारना ही बहुत ही अच्छा चीज़ होता है। ठीक है बच्चों, ज़्यादा वीडियो को लेंदी नहीं करेंगे, ऑलरेडी चालीस या चालीस या बयालीस, फोर्टी टू मिनट्स का हो गया वीडियो। मैंने नहीं सोचा था इतना बड़ा होगा, बट सारा कुछ एक्सप्लेन करने में इतना कुछ हो गया। इसका जो पीडीएफ है जिसके, जिससे मैं एक्सप्लेन किया हूँ उसको मैं लिंक इन द डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, आप लोग उसको अच्छे से जाके आ, कर लो, क्या क्या कर लो मतलब उसको डाउनलोड कर लो अगर कर सकते हो। अगर आप लोग को अच्छे से और वीडियो चाहिए तो कमेंट जरूर करना कि सर हाँ सर हमको समझ में आया, तो कि मैं जल्दी से और कुछ Videos लेके और कुछ अच्छा अच्छा क्वेश्चंस लेके आप लोगों के सामने ले सकूँ। जितना हो सके, मैं ऐसे बोलता नहीं, बट जितना हो सके ये वाला वीडियो को एटलीस्ट शेयर करो। शेयर का मतलब क्या है ना, सब्सक्रिप्शन के पीछे मैं बोल नहीं रहा, बट शेयर करोगे और सब्सक्राइब करने बोलोगे तो ऑब्वियसली जो भी शेयर करेंगे, जो सब्सक्राइब करेंगे वो उसको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, और जितना जल्दी नोटिफिकेशन मिलेगा वो लोग आके क्लास को अटेंड करके कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं उनका प्रिपरेशन को और थोड़ा सा स्ट्रांग बना सकते हैं। ठीक है, मैं ट्राई कर रहा हूँ, मेरा अपना बेस्ट दे रहा हूँ, आप लोग भी ट्राई करो, और ऑब्वियसली हमारा कंबाइंड एफर्ट से हम कहीं ना कहीं जाके पहुंच सकते हैं। और कभी ना कभी आप लोग कोई भी एक जॉब जब अप्लाई करके वहाँ पे क्लिक कर दोगे, कहीं ना कहीं मेरा कुछ ट्रिक्स अगर काम में आ गया तो ऑब्वियसली आप लोग को भी अच्छा लगेगा और मुझे ज़्यादा अच्छा लगेगा। ठीक है बच्चों, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में और एक नेक्स्ट सीरीज को लेकर। This is your series number one and मैंने वादा किया था, मैंने लेके आया और इसको कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, सो मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट और एक टॉपिक को लेके, Mathematical Reasoning और अच्छा अच्छा क्वेश्चंस को लेके। आज मेरा दस क्वेश्चन था, धीरे धीरे क्वेश्चंस का लेवल को भी इंक्रीज करेंगे और नंबर ऑफ क्वेश्चंस भी इंक्रीज करेंगे ताकि और थोड़ा मजा आएगा, और वीडियो को थोड़ा सा शॉर्ट करने का ट्राई करेंगे। तो जल्दी जल्दी में करके, मैं बस आज ट्राई के लिए था, कितना क्या रिस्पॉन्स मिलेगा मुझे नहीं पता, बट आप लोग जितना हो सके इसको शेयर करो, जितना हो सके इसका रिस्पॉन्स दो, कॉमेंट जरूर करके बताना कैसा लगा वीडियो। और मिलते हैं हम और एक नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care all of you, stay safe, stay at your home. जय जगन्नाथ।